नमस्कार, KP news twenty four seven में आपका स्वागत है। मैं हूं अश्विनी आपके साथ। चलिए एक नजर आते हैं आज के मुख्य समाचारों पर। इक्कीस सितंबर को श्री शुक्ल तीर्थ मड़िवालेश्वर सामाजिक और सांस्कृतिक अभिवृद्धि ट्रस्ट नवदगिरी bidar में श्रावण मास भजन समाप्ति समारंभ किया जा रहा आयोजित। गणेश प्रतिमा जुलूस के दौरान हिंसा को लेकर दावणगेरे में अठारह लोग गिरफ्तार। सुप्रीम कोर्ट ने भवानी रेवन्ना की गिरफ्तारी पूर्व जमानत के खिलाफ कर्नाटका की याचिका को दो सप्ताह के लिए किया स्थगित। कांग्रेस को टुकड़े टुकड़े गिरोह और शहरी नक्सली चला रहे, महाराष्ट्र के वर्धा में पीएम मोदी ने कही ये बात। बराबरी का संवाद और बुजुर्गों का सम्मान होता तो खड़गे के खत का जवाब पीएम मोदी खुद देते, कांग्रेस की नेता प्रियंका गांधी ने कही ये बात। अब समाचार विस्तार से। श्री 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 दत्तागिरी महाराज आश्रम श्री शुक्ल तीर्थ मड़िवालेश्वर सामाजिक और सांस्कृतिक अभिवृद्धि ट्रस्ट नवदगिरी bidar में इक्कीस सितंबर शनिवार को सुबह आठ बजे से शुक्ल तीर्थ शिव मंदिर bidar में श्रावण मास भजन समाप्ति समारंभ आयोजित किया जा रहा है। इसमें जनपद संगीत उत्सव और कुंभ कलसा रैली भी की जाएगी। इस कार्यक्रम में दिव्य सानिधि श्री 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 एक सौ आठ वैराग्य शिखा मणि अवधूत गिरी महाराज, दत्तागिरी महाराज आश्रम बर्दीपुर, परम तपस्वी शिवानंद शिवाचार्य तमलूर, पूज्य श्री मल्ले मुत्या निर्गुंडी, दिगंबर बाल शिवा योगी शरण शंकर लिंग महाराज के अलावा मुख्य अतिथि के तौर पर कर्नाटका के cabinet minister for forest and ecology एवं Bidar incharge minister Ishwar Khandre, cabinet minister for municipal administration Haj and Rahim Khan, Bidar के सांसद सागर खंड्रे, bidar सी एम सी के चेयरमैन मोहम्मद गौस के अलावा अन्य वरिष्ठ लोग उपस्थित रहेंगे। सभी से इस कार्यक्रम में उपस्थित रहने का अनुरोध किया गया है। इस अवसर पर अनिल कुमार राजगिरा ने kp news से बात करते हुए kp news से संबंध में बात किया। kp news के कैमरामैन पप्पूराज का कवरेज। कल्याण कर्नाटका सड़क परिवहन निगम कर्मचारी शीर्षक सहकारी समिति कलबुर्गी के नए अध्यक्ष युवा नेता शिवपुत्रप्पा बेलमागी हैं और उपाध्यक्ष नागेश पुजारी हैं और वरिष्ठ नेता देवराज चौर और आनंद राठौड़, जयराम राठौड़, सिद्धन्ना को पांडुरंगा मिला को निर्देशक बनने पर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर bidar संभागीय अधिकारी गणपति सक्रिपनारे, भारतीय मजदूर संघ के महासचिव धनशेट्टी मन्नल्ले, उपाध्यक्ष भारतीय मजदूर संघ कविराजा मूले, उपाध्यक्ष भारतीय मजदूर संघ जनसेना अध्यक्ष के के आर सा भारतीय मजदूर संघ गुंडप्पा वल्लूर, प्रधान कार्यदर्शी सॉरी कार्यकारी अध्यक्ष के के आर सा भारतीय मजदूर संघ और अन्य अधिकारी उपस्थित रहे। इस अवसर पर गणपति सकरे नारो सकरेपनोर भारतीय मजदूर संघ के महासचिव ने बात की। kp news के एंकर पूजा की रिपोर्ट।
दावणगेरे में पुलिस ने उन्नीस सितंबर की शाम गणेश मूर्ति जुलूस के दौरान हुई हिंसा के सिलसिले में शुक्रवार को अठारह लोगों को गिरफ्तार किया। पुलिस के अनुसार उन्हें शहर के एम सी सी ए ब्लॉक स्थित उनके आवास पर न्यायाधीश के समक्ष पेश किया गया और पुलिस हिरासत की मांग की गई। दस से अधिक परिवारों ने आरोप लगाया कि रात में उनके घरों और वाहनों पर पथराव किया गया क्योंकि उन्होंने एस पी उमा प्रशांत से उन्हें न्याय दिलाने और मुआवजा देने की मांग की थी। सुप्रीम कोर्ट ने अपहरण के एक मामले में निलंबित जे डी एस नेता और बलात्कार के आरोपी प्रज्वल रेवन्ना की मां भवानी रेवन्ना को दी गई अग्रिम जमानत को रद्द करने की मांग वाली कर्नाटक सरकार की याचिका को शुक्रवार को दो सप्ताह के लिए स्थगित कर दिया है। न्यायमूर्ति सूर्यकांत और न्यायमूर्ति उज्जवल भुइयां की पीठ ने रेवन्ना की ओर से पेश वकील बालाजी श्रीनिवासन से मामले की स्थिति का विवरण देते हुए एक हलफनामा दाखिल करने को कहा। श्रीनिवास ने प्रस्तुत किया कि मामले में आरोप पत्र दायर किया गया है, अन्य आरोपियों को जमानत दी गई है और भवानी रेवन्ना ने जांच में सहयोग किया है। पीठ ने कहा कि वह मामले के गुण दोष पर ध्यान नहीं देगी और श्रीनिवास को हलफनामा दायर करने को कहा। प्रधानमंत्री मोदी ने शुक्रवार को कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि इस पार्टी को टुकड़े टुकड़े गिरोह को और शहरी नक्सली चला रहा है। पीएम मोदी ने पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत साल पूरे होने पर महाराष्ट्र के वर्धा में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा, आज आप जिस कांग्रेस को देखते हैं वह वह पार्टी नहीं है जिसके साथ महात्मा गांधी जैसे महान व्यक्ति जुड़े थे। पीएम मोदी ने अपने भाषण में कहा, कांग्रेस में नफरत का भूत घुस गया है, आज की कांग्रेस में देशभक्ति की आत्मा अंतिम सांस ले चुकी है। पीएम मोदी ने कांग्रेस नेताओं द्वारा विदेश में दिए भाषणों के भारत विरोधी एजेंडे पर भी बात की। उन्होंने कांग्रेस नेता राहुल गांधी का नाम लिए बिना यह बात। राहुल गांधी आरक्षण प्रणाली पर अमेरिका में अपने बयानों को लेकर सत्तारूढ़ सरकार की आलोचना का सामना कर रहे हैं। रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद। कील मुहासों के दाग, मस्सा, बालों का झड़ना, गंजापन, चेहरे पर अनचाहे बालों से परेशान लोगों के लिए खुशखबरी। अब इन सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करने के लिए शहर bidar में खुल गया है Biyani skin and hair clinic, cosmetic and laser centre, जहां पर त्वचा, बालों एवं चेहरे पर दाग धब्बे, शरीर में खुजली, नाखूनों से संबंधित बीमारी के अलावा और भी कई बीमारियों का इलाज किया जाता है। इसके अलावा bidar में पहली बार यहां पर अनचाहे बालों को निकालने के लिए लेजर ट्रीटमेंट अवेलेबल है। अपने खोए हुए बालों के लिए पी आर पी और जी एफ सी थेरेपी अवेलेबल है। यहां पर लेजर द्वारा टैटू भी रिमूव किया जाता है और मस्से भी निकाले जाते हैं। Doctor Vinay Kumar Biyani, M B B S, M D, consultant dermatologist, cosmetologist and trichologist की निगरानी में चलाए जाने वाले स्किन एंड हेयर क्लिनिक में आकर अपनी बीमारियों और समस्याओं को दूर कीजिए और इस क्लिनिक के इलाज से फायदा उठाइए। आज ही चले आइए। यहाँ पर bidar के अलावा महाराष्ट्र और तेलंगाना से भी पेशेंट आकर लाभ उठा रहे हैं। पहले पी आर पी थेरेपी और लेजर ट्रीटमेंट के लिए लोग हैदराबाद जाते थे, अब यह सब चीजें यहीं bidar में उपलब्ध हैं। नई कमान के पास बस स्टॉप के सामने बिल्डिंग में हमारा क्लिनिक है। चले आइए Biyani skin and hair clinic, cosmetic and laser centre. Timing सुबह ग्यारह बजे से नौ बजे तक, eleven to nine P M. Appointment के लिए इस नंबर पर संपर्क कीजिए nine two four three five seven double three double three. Break के बाद स्वागत है आपका, देखते हैं समाचार। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी हलचल तेज होती जा रही है। एक और आज महाविकास अघाड़ी की महत्वपूर्ण बैठक हुई तो जबकि दूसरी ओर अजित पवार ने नई रणनीति तैयार की। सूत्रों के अनुसार अजित पवार चुनाव में अधिक से अधिक मुस्लिम उम्मीदवारों को उतारने का विचार कर रहे हैं। उनकी योजना है कि वे अपने कोर्ट की दस प्रतिशत सीटों पर मुस्लिम उम्मीदवारों को नामित करें। इससे न केवल पार्टी का समर्थन बढ़ेगा बल्कि मुस्लिम मतदाताओं को भी आकर्षित किया जा सकेगा। इस नई रणनीति के तहत अजित पवार उम्मीद कर रहे हैं कि इससे महाविकास अघाड़ी की स्थिति मजबूत होगी और वे चुनाव में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। राजनीति में इस बदलाव को लेकर चर्चाएं भी बढ़ गई हैं। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने राज्य के कई जिलों में आई बाढ़ के लिए पड़ोसी राज्य झारखंड को जिम्मेदार ठहराया है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री का कहना है कि झारखंड सरकार और डी वी सी ने जानबूझकर मैथन और पंचेत डैम से पानी छोड़ा है, जिसके कारण पश्चिम बंगाल के कई जिलों में बाढ़ आ गई है। बाढ़ के चलते पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ने बंगाल झारखंड सीमा को तीन दिनों तक सील करने का आदेश। कुल्टी थाना के चौरांगी चौकी की पुलिस और कुल्टी ट्रैफिक पुलिस ने झारखंड से बंगाल की एक ओर आने वाली सभी मालवाहक वाहनों को रोकते हुए उन्हें वापस झारखंड की ओर मोड़ दिया है। यहां पर लंबा जाम लग गया है। इससे पहले पत्रकार वार्ता में बनर्जी ने आरोप लगाया था कि डी वी सी उनकी सरकार को सूचित किए बगैर बांध से पानी छोड़ रहा है। बनर्जी ने एक पत्रकार वार्ता में कहा था कि मैंने झारखंड के मुख्यमंत्री को तीन बार फोन करके छोड़े जा रहे पानी को नियंत्रित करने का आग्रह किया। इस पूरे मामले में पश्चिम बंगाल और झारखंड सरकार आमने सामने आ गई है और दोनों सरकारें अब अपना पक्ष रख रही हैं। People's democratic party P D P की अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने पहले चरण के बाद अब दूसरे चरण के चुनाव के लिए तैयारी शुरू कर दी है। पच्चीस सितंबर को दूसरे चरण के लिए होने वाले मतदान से पहले राजौरी शहर में पार्टी उम्मीदवार के समर्थन में आयोजित रैली में मुफ्ती ने बड़ा वादा किया है। पी डी पी अपने गढ़ दक्षिण कश्मीर में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरने जा रही है। मैं आपको बताना चाहती हूं कि हमारी पार्टी के समर्थन के बिना कोई धर्मनिरपेक्ष सरकार नहीं बन सकती। उन्होंने कहा कि बी जे पी आरक्षण और अनुसूचित जनजाति के दर्जे के नाम पर गुज्जरों और पहाड़ियों का इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही है। मुफ्ती ने कहा कि उन्होंने पहाड़ी समुदाय को एस टी का दर्जा देकर कोई एहसान नहीं किया है। फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला और मेरे सहित जम्मू कश्मीर के सभी मुख्यमंत्रियों ने समय समय पर केंद्र सरकार के समक्ष इस मुद्दे और आरक्षण के मुद्दे को उठाया है। अब वक्त एक और छोटे से ब्रेक का, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद।
हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद। चौबीस घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुभते सवालात और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें K P news twenty four seven.
Break के बाद स्वागत है आपका, देखते हैं समाचार। कांग्रेस की नेता प्रियंका गांधी ने मल्लिकार्जुन खड़गे को जे पी नड्डा के लिखे गए खत पर नाराजगी जताई है। उन्होंने कहा कि आज की राजनीति में बहुत जहर घुल चुका है। पी एम को अपने पद की गरिमा रखते हुए सचमुच एक अलग मिसाल रखनी चाहिए थी। अपने एक वरिष्ठ सहकर्मी राजनेता के पत्र का आदरपूर्वक जवाब दे देते तो जनता की नजर में उन्हीं की छवि और गरिमा बढ़ती। प्रियंका ने लिखा कि कुछ एक भाजपा नेताओं और मंत्रियों की अनर्गल और हिंसक बयानबाजी के मद्देनजर लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी के जीवन की सुरक्षा के लिए चिंतित होकर कांग्रेस अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने प्रधानमंत्री जी को एक पत्र लिखा। प्रधानमंत्री जी की आस्था अगर लोकतांत्रिक मूल्यों, बराबरी के संवाद और बुजुर्गों के सम्मान में होती तो इस पत्र का जवाब वह खुद दे देते। इसके बजाय उन्होंने नड्डा जी की ओर से एक हिंसक और आक्रामक किस्म का जवाब लिखवा कर भेज दिया है। मुरादाबाद के कांठ रोड स्थित एक निजी होटल में B L K Max super speciality अस्पताल के साथ जुड़े डॉक्टरों द्वारा एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। प्रेस वार्ता के दौरान बताया गया कि मुरादाबाद में D M R group B L K Max super speciality अस्पताल के साथ मिलकर न्यूरो सर्जरी और न्यूरोस्पाइन की ओ पी डी शुरू करने का एक अहम कदम उठाया है, जिसके जरिए मरीजों में होने वाली गंभीर बीमारियों का इलाज किया जा सकेगा। मामले की जानकारी देते हुए B L K Max super speciality अस्पताल में न्यूरो सर्जरी न्यूरोस्पाइन के associate director doctor Rohit Bansal ने बताया कि जनपद मुरादाबाद में दिल्ली के बाद पहली बार स्पेशलाइज्ड न्यूरो सर्जरी और न्यूरोस्पाइन की ओ पी डी शुरू की जा रही है, जिससे मरीजों को काफी राहत मिलेगी। गंभीर बीमारियों का भी इलाज जनपद मुरादाबाद में किया जाएगा। उन्होंने बताया कि मरीज जिसके सर में गांठें यानी ट्यूमर था, उसका इलाज भी हमारी टीम द्वारा सफलतापूर्वक किया गया और मरीज पूरी तरह से स्वस्थ है। ऐसे ही और मरीजों के लिए जनपद मुरादाबाद में हमारी टीम हर महीने के पहले और तीसरे शुक्रवार को सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक मरीजों की सेवाओं के लिए उपलब्ध रहेगी। यह ओ पी डी सेवाएं मुरादाबाद शहर में मरीजों को उनके दरवाजे पर वर्ल्ड क्लास इलाज के समाधान मुहैया कराएगी, जो मुरादाबाद के स्वास्थ्य सेवा के बुनियादी ढांचे के लिए एक अच्छी पहल होगी। इस सेवा से मरीजों को अच्छा ट्रीटमेंट दिया जाएगा। प्रेस वार्ता के दौरान B L K Max super speciality अस्पताल में न्यूरोसर्जन व न्यूरोस्पाइन के associate director doctor Rohit Bansal, D M R group का अस्पताल के चेयरमैन व managing director doctor Manjesh Rathi आदि मौजूद रहे। मुरादाबाद से आलम वारसी की रिपोर्ट।
नाम डॉक्टर रोहित बंसल है और uh, मैं दिल्ली से हूँ। uh, मैं B L K Max super speciality hospital में एसोसिएट डायरेक्टर हूँ neuro surgery and spine department में। एंड uh, मुरादाबाद में हम लोग अपनी सेवाएं प्रदान करने आए हैं। हर महीने की पहले और तीसरे शुक्रवार को हम लोग यहाँ पे अवेलेबल रहेंगे डी एम आर हॉस्पिटल में डॉक्टर मंजीश राठी के साथ बारह से दो के बीच में। तो हर सुविधा, हर इलाज, हर बीमारी का इलाज अब मुरादाबाद में संभव हो पा रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो हमारे ज़रिए हम जिस इलाज, जिस बीमारी का इलाज मुरादाबाद में संभव है वो हम यहाँ करेंगे, और जिस मरीज़ को हमें लगता है कि ऑपरेशन के लिए या किसी जटिल इलाज के लिए दिल्ली ट्रैवल करना है, उनको हम दिल्ली अपने पास हॉस्पिटल बुलाएंगे इलाज करने, जिसके लिए पूरी हमारी टीम यहाँ मौजूद है जो हेल्प करेगी पेशेंट को वहाँ तक आने में। डॉक्टर आकाश हमारे कलीग हैं, कंसल्टेंट हैं न्यूरोसर्जरी में, ये बिजनौर के निवासी हैं, तो ये हमारे साथ यहाँ रहेंगे और रेगुलरली ओ पी डी करेंगे।
डॉक्टर साहब, दो मरीजों का ऑपरेशन किया गया है, क्या बीमारी थी उनको, किस तरीके से उनका ऑपरेशन किया गया है?
अब्दुल बसीर साहब जो हैं तेईस साल के हैं, ये लास्ट ईयर हमारे पास आए थे ओ पी डी में। उनको मिर्गी के दौरे पड़ते थे और सर में काफ़ी दर्द होता था और इनकी आंखों की रोशनी भी कम कम होती जा रही थी। तो हमने जब इनका इलाज करा के देखा तो देखा कि दिमाग में दो बड़ी बड़ी गांठें थी इनके, जिसको हम ट्यूमर बोल देते हैं, किसी भी गांठ को हम ट्यूमर बोल देते हैं। तो हमने इनको सजेस्ट किया कि इतना ज़्यादा दिमाग पे प्रेशर है, इतनी बड़ी बड़ी गांठें हैं, तो इसमें सर्जरी होनी चाहिए एट the earliest. तो हमने इनकी ब्रेन की ट्यूमर की सर्जरी की, उसको निकाला हमने गांठ को पूरी की पूरी को, और रिपोर्ट में उसमें इन्फेक्शन आया, जो कि अच्छी बात है, जो दवाइयों से ठीक हो जाता है। तो आज हमारे बीच बैठे हैं, बिल्कुल ठीक हैं, अच्छे हैं। तो मेन चीज़ इसमें जो मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ वो ये है कि ब्रेन ट्यूमर्स में और स्पाइन में समय पे इलाज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जहाँ हमने डिले किया वहाँ कॉम्प्लिकेशन की दर बढ़ जाती है।
सर्जरी में किस तरह की दुश्वारियाँ या मुश्किलें होंगी, कुछ चैलेंज रहा होगा, वो किस तरह का रहा?
जी, पहली बात तो ब्रेन ट्यूमर की सर्जरी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होती है, काफ़ी सोफिस्टिकेटेड होती है। तो यहाँ पर हमारे पास टेक्नोलॉजी का बहुत रोल आता है। तो हम लोग जो ऑपरेशंस करते हैं वो हमारे पास काफ़ी मॉडर्न इक्विपमेंट है जिसको हम न्यूरो नेविगेशन बोलते हैं। न्यूरो नेविगेशन बेसिकली एक कंप्यूटर रोबोटिक तकनीक होती है जिसके थ्रू हमें मिलीमीटर बाय मिलीमीटर दिमाग के अंदर पता चल जाता है कि नॉर्मल ब्रेन कहाँ है और ट्यूमर कहाँ पर है, जिसकी वजह से आप नॉर्मल वाले ब्रेन टिश्यू को डिस्टर्ब नहीं करते, केवल ट्यूमर को निकाल पाते हैं। एक और ऐसी विधि होती है उसको इंट्राऑपरेटिव नर्व मॉनिटरिंग बोलते हैं। ऑपरेशन करते समय आप देख सकते हैं कि नॉर्मल नस कहाँ पर है और एबनॉर्मल नस कहाँ पर है जिसमें प्रॉब्लम हो रही है। तो नसों को बचाना बहुत ईजी हो गया है। जैसे अब्दुल बसीर साहब का ही हम एग्जाम्पल दे रहे हैं जो मुरादाबाद के निवासी हैं। इनकी जब हमने सर्जरी करी, ऑपरेशन के अगले दिन चलने फिरने लग गए और चौथे पाँचवें दिन हमने डिस्चार्ज करके इनको घर भिजवा दिया।
सर, यहाँ की क्या टाइम रहेगी यहाँ बैठने का?
यहाँ पे हम पहले और तीसरे, हर महीने के पहले और तीसरे शुक्रवार को बारह से दो के बीच में डी एम आर हॉस्पिटल में अवेलेबल रहेंगे।
कांग्रेस नेता और सांसद राहुल गांधी शुक्रवार सुबह हरियाणा के करनाल जिले स्थित घोगड़ीपुर गांव पहुंचे। यहां उन्होंने अमेरिका में घायल हुए युवक के परिजनों से मुलाकात की। दरअसल घोंगड़ीपुर गांव के अमित अमेरिका में रहते हैं और वहां हुए एक हादसे में वो घायल हो गए हैं। अपने अमेरिकी दौरे के दौरान राहुल गांधी ने उनसे मुलाकात भी की थी। उसके बाद आज राहुल गांधी अमित के परिवार से मुलाकात करने उनके गांव पहुंचे। फिलहाल अमित हादसे के बाद अमेरिका के अस्पताल में भर्ती हैं। मुलाकात के दौरान राहुल गांधी ने परिवार वालों को ढांढसा बंधाया। दरअसल जब राहुल गांधी ने अमित से अमेरिका में मुलाकात की थी तो वादा किया था कि वो उनके घर वालों से जरूर मिलेंगे। इसी सिलसिले में राहुल गांधी ने अमित की मां बीरमती और पिता बीर सिंह से मुलाकात की। अमित अमेरिका में ट्रक ड्राइवर है और वो सड़क हादसे का शिकार हुए थे। आखिर में फिर एक बार देखते हैं मुख्य समाचार। इक्कीस सितंबर को श्री शुक्ल तीर्थ मडिवालेश्वर सामाजिक और सांस्कृतिक अभिवृद्धि ट्रस्ट नवदगिरी Bidar में श्रावण मास भजन समाप्ति समारंभ किया जा रहा आयोजित। गणेश प्रतिमा जुलूस के दौरान हिंसा को लेकर दावणगेरे में अठारह लोग गिरफ्तार। सुप्रीम कोर्ट ने भवानी रेवन्ना की गिरफ्तारी पूर्व जमानत के खिलाफ कर्नाटका की याचिका को दो सप्ताह के लिए किया स्थगित। कांग्रेस को टुकड़े टुकड़े गिरोह और शहरी नक्सली चला रहे, महाराष्ट्र के वर्धा में पीएम मोदी ने कही ये बात। बराबरी का संवाद और बुजुर्गों का सम्मान होता तो खड़गे के खत का जवाब पीएम मोदी खुद देते, कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी ने कही ये बात। kp news के बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए KP news twenty four seven. धन्यवाद।